नमस्कार। आदरणीय श्री बाला साहब ठाकरे जी की जुबान से निकले शब्दों पर पूरी शिवसेना अपनी जान न्यौछावर कर देती थी, लेकिन जब से Uddhav Thackeray ने शिवसेना को सोनिया सेना में तब्दील किया है, तभी से Uddhav Thackeray की जबान की कीमत रत्ती भर भी नहीं रही है। सोनिया गांधी और एनसीपी प्रमुख Shard Pawar को खुश रखने के लिए बिना कुछ सोचे समझे Uddhav Thackeray अपने फैसले और स्टैंड बदल लेते हैं, जिससे शिवसेना की साख दिनों दिन फीकी पड़ती जा रही है। मेट्रो कार शेड को कंज्यूमर मार्ग पर शिफ्ट करने के मामले में Uddhav Thackeray ने केंद्र सरकार और भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से चर्चा कर इसका समाधान करने का फैसला लिया, लेकिन कांग्रेस आला कमान सोनिया गांधी के दबाव में Uddhav Thackeray ने अपना फैसला बदल दिया है। अब महाराष्ट्र में बुलेट ट्रेन का काम रुकवाकर Uddhav Thackeray ने अपने ईगो सिस्टम को बढ़ावा देकर के अपने ही फैसले की तौहीन करवा ली है। एनसीपी शिवसेना पर कांग्रेस ने बीजेपी के आगे सरेंडर करने वाला तंज कसा तो Uddhav Thackeray भली भांति समझ गए कि उनको फैसला बदलने में ही उनकी भलाई है, वरना लेटर वार के बाद कांग्रेस महाविकास अघाड़ी गठबंधन से बाहर निकलने के लिए रास्ता और बहाना तलाश रही है। Uddhav Thackeray ने अपनी सीएम गद्दी बचाए रखने के लिए आदरणीय श्री बाला साहब ठाकरे जी के सिद्धांतों को ही ताक पर रख दिया और बुलेट ट्रेन का काम रुकवा करके फिर अपना फैसला बदल लिया। कहा जा सकता है कि जिस तरह से महाविकास अघाड़ी गठबंधन में कांग्रेस ने शिवसेना और एनसीपी को आड़े हाथों लिया है, उससे Uddhav Thackeray डरे हुए हैं। Uddhav Thackeray को समझ में आ चुका है कि Uddhav Thackeray की सीएम गद्दी तभी तक सेफ है जब तक सोनिया गांधी खुश रहेगी। और अब जिस तरह से कांग्रेस के नेताओं ने इस मेट्रो कार शेड मामले को लेकर के एनसीपी प्रमुख Shard Pawar की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से मुलाकात पर और इसके अलावा Uddhav Thackeray द्वारा बीजेपी के नेताओं को आमंत्रित करने वाले मुद्दे को लेकर के जो तंज कसा, उससे Uddhav Thackeray डर गए और Uddhav Thackeray को लगने लगा कि यदि सोनिया गांधी नाराज हुई तो उनकी सीएम गद्दी उनके हाथों से खिसक जाएगी। कांग्रेस के नेता सचिन रावत द्वारा बीजेपी के सामने घुटने टेकने वाला बयान देने के बाद में Uddhav Thackeray ने अपने ईगो के चलते बुलेट ट्रेन का काम रुकवा दिया है। अब मेट्रो कार शेड मामला सुलझने के बाद ही जो बुलेट ट्रेन का काम शुरू होगा, इस तरह की बात उद्धव सरकार की तरफ से कर दी गई है। महाराष्ट्र में पहले से ही उद्धव सरकार तानाशाही रवैया तो अपनाए हुए ही थी, अब महाराष्ट्र की विकास विरोधी सरकार भी उद्धव सरकार बन चुकी है। जनता पर इस मेट्रो कार शेड को लेकर के सात हजार करोड़ रुपए का एक्स्ट्रा भाव भार पड़ेगा। आदित्य ठाकरे ने अपने ईगो सिस्टम के चलते पहले दावा किया था, ऐलान किया था कि मेट्रो कारशेड मामले में केंद्र सरकार से किसी तरह का समझौता नहीं होगा। यानी कि कहीं ना कहीं आदित्य ठाकरे को बुलेट ट्रेन का जो प्रोजेक्ट है वो दिखाई दे रहा था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने महाराष्ट्र की जनता से बुलेट ट्रेन प्रोवाइड करवाने का वादा किया है और यदि ये वादा पूरा नहीं हुआ तो महाराष्ट्र में अगले टाइम या आगे किसी भी चुनाव में भारतीय जनता पार्टी और मोदी सरकार को इसका घाटा होगा। ये बात आदित्य ठाकरे को दिखाई दे रही थी, इसलिए आदित्य ठाकरे ने अपने ईगो सिस्टम को बढ़ावा दिया और महाराष्ट्र की जनता का सात हजार करोड़ रुपया बर्बाद करके रख दिया। इसके साथ ही इसमें चार साल का समय भी बर्बाद होगा, चार साल अतिरिक्त लगेंगे। जिस तरह से कंजूर मार्ग पर ये मेट्रो कार सेट शिफ्ट करने का मामला महाराष्ट्र में चल रहा है, उसमें अब शिवसेना उद्धव ठाकरे आदित्य ठाकरे का ईगो सिस्टम है वो बढ़ चुका है। लेकिन जिस तरह से मोदी सरकार अब उद्धव सरकार पर एक्शन लेगी, उससे साफ दिखाई देगा कि बुलेट ट्रेन का काम रुक जरूर चुका है फिलहाल, लेकिन ये रुक नहीं सकता। जिस तरह से केंद्र सरकार ने उद्धव सरकार पर एक्शन लेने का मन बना लिया है, उससे लग रहा है कि आने वाले समय में उद्धव ठाकरे का ईगो सिस्टम पूरी तरह से दूधड़ाम होकर गिरेगा और कांग्रेस आला कमान की तरफ से उद्धव ठाकरे को जो लेटर वार किया गया था, उससे भी कहीं ना कहीं महाविकास अघाड़ी गठबंधन में खलबली मची हुई थी। ऊपर से बीजेपी नेताओं ने महाविकास अघाड़ी गठबंधन में सेंधमारी करके बड़ा ऐलान कर दिया है कि आने वाले दिनों में बीजेपी महाविकास अघाड़ी गठबंधन की सरकार गिरने के बाद में अल्टरनेटिव सरकार महाराष्ट्र में बनाएगी। कुल मिलाकर के कहा जा सकता है कि बीजेपी नेताओं ने जो उद्धव सरकार का या उद्धव ठाकरे का किला ढहाने की हुंकार भरी है, उससे उद्धव ठाकरे डरे हुए हैं। एनसीपी कांग्रेस शिवसेना के महाविकास अघाड़ी गठबंधन वाली सरकार में अब बीजेपी नेताओं ने सेंधमारी कर ली है और जिस तरह से उद्धव के गढ़ में सेंधमारी बीजेपी नेताओं द्वारा की गई है, उससे ये तो साफ हो चुका है कि आने वाले समय में महाविकास अघाड़ी गठबंधन के कई बड़े नेता और विधायक अब बीजेपी का दामन थामेंगे। और यदि इस तरह से हुआ तो मान करके चलिए पश्चिमी बंगाल की तरह जो ममता बनर्जी का असर हुआ, जो टीएमसी का असर हुआ, वही अब असर उद्धव ठाकरे का होगा। शिवसेना फिर ना घर की रहेगी और ना ही घाट की। जिस तरह से एनसीपी प्रमुख शरद पवार ने शिवसेना और कांग्रेस के साथ बड़ा गेम खेला है, शिवसेना का दी एंड करके रख दिया है, सारे के सारे मलाईदार मंत्रालय अपने हाथ में ले लिए हैं। ऊपर से जो वित्त विभाग के सारे काम हैं वो एनसीपी के नेता Ajit Pawar संभाल रहे हैं और Ajit Pawar कांग्रेस के नेताओं को उनका फंड तक नहीं प्रोवाइड करवा रहे।
जिसकी वजह से तीनों पार्टियों में आपसी घमासान काफ़ी ज़्यादा मचा हुआ है। Ajit Pawar, अशोक चव्हाण की बगावत को लेकर के भी चर्चाएं तेज चल रही है। कांग्रेस महाराष्ट्र की राजनीति में खुल्लम खुला लेटर वार कर रही है। जो बातें फोन पर हो सकती थी, मुलाकात में हो सकती थी, उसको पत्र के जरिए Uddhav Thackeray तक पहुंचाना और उसको सार्वजनिक कर देना, उसको एक बड़ा मुद्दा बना लेना, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम की याद Uddhav Thackeray को दिलवाना, कुल मिलाकर के कहा जा सकता है कि कांग्रेस महाविकास अघाड़ी गठबंधन से बाहर निकलने की तैयारियां कर चुकी है। ऊपर से एनसीपी प्रमुख शरद पवार को यूपीए अध्यक्ष बनाने के लिए जो शिवसेना की तरफ से समर्थन किया गया, उससे भी कांग्रेस आला कमान काफी खपा हुई। राहुल गांधी की क्षमता और उनकी काबिलियत पर जो सवाल उठाए गए, उससे भी सोनिया गांधी काफी खपा हुई। और आज जिस तरह से राहुल गांधी की तौहीन हुई, दो करोड़ किसान यानी कि दो करोड़ वोट भी कांग्रेस को लोकसभा में नहीं मिले थे, लेकिन अब दो करोड़ किसानों के हस्ताक्षर लेकर के अब राहुल गांधी राष्ट्रपति जी के सामने पहुंचे हैं। कुल मिलाकर के ये जो घोटाला राहुल गांधी की तरफ से किसानों के हस्ताक्षर को लेकर के किया गया है, उससे भी कांग्रेस के नेताओं में भी काफ़ी ज़्यादा घमासान है। अशोक चव्हाण, संजय निरुपम, मिलिंद देवड़ा जैसे नेता भी इस जिस तरह से कांग्रेस आलाकमान से नाराज चल रहे हैं, उनसे भी ऐसा लग रहा है कि Maha Vikas Aghadi गठबंधन में वो भी Uddhav Thackeray को तगड़ा झटका देंगे। फिलहाल Uddhav Thackeray की सीएम गद्दी को लेकर के क्या कांग्रेस आलाकमान किसी तरह का कोई बड़ा फैसला लेगी या फिर Maha Vikas Aghadi गठबंधन में भारतीय जनता पार्टी के नेता सेंधमारी करके Maha Vikas Aghadi गठबंधन के विधायकों को अपनी ओर मोड़ लेंगे? क्या बीजेपी का दामन अब Maha Vikas Aghadi गठबंधन के विधायक और नेता थामने जा रहे हैं? इस पर आप अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली अपडेट अगली न्यूज़ के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।